हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस तरीके का मैंने Motion Path यूज़ किया, Cycle Check e Off का एरर आ रहा है। जब मैंने कैमरे पे Flow Path लगाया, उसके बाद जब मैं कैमरे को सेलेक्ट कर रहा हूँ तो बार बार ये मेरा मैसेज जो है Warning Massage यहाँ पे पॉपअप होके आ रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं और ये क्यों आता है मैं उसके बारे में बताता हूँ कि बार बार ये मैसेज आ रहा है, इसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे। देखिए जितनी बार मैं कैमरे को सेलेक्ट करूँगा Warning Massage जो है पॉपअप होते रहेगा। ठीक है, तो इसको सॉल्व कैसे करते हैं, देखिए ये होता क्या है मैसेज, जब भी हम कोई कंस्ट्रेंट लगाते हैं, कंस्ट्रेंट लगाने के बाद इस मैसेज को हम लोग कहीं से रिमूव नहीं कर सकते हैं। देखिए जितनी बार मैं सेलेक्ट करूंगा तो वो मैसेज आते रहेगा। सो, जब हम लोग कोई कंस्ट्रेंट लगाते हैं, कंस्ट्रेंट लगाने के बाद हम उस ऑब्जेक्ट को जब भी सेलेक्ट करेंगे या ट्रांसलेट या मूव कोई भी मैनिपुलेटर के थ्रू उसको उसकी पोजीशन को चेंज करना चाहेंगे या कुछ भी करना चाहेंगे तो इस तरीके का एरर आएगा। ठीक है, तो हम इस एरर को सॉल्व कैसे करेंगे, इसको मैं लोकेटर के साथ पेरेंट कर दूंगा। जो कैमरा है मेरा उसको लोकेटर के साथ पेरेंट कर दूंगा। पहले मेंटेन ऑफसेट ऑन करके जो मेरा कैमरे का पोजीशन है उसके पोजीशन पे लाऊंगा और इसको इस तरीके से इसके कैमरे को मैं इसके अंदर ड्रैग कर दूंगा। ये देखिए, अब जब मैं Motion Path लगाऊंगा इसके ऊपर, कैमरे के ऊपर, तो ये मेरा जो साइक्लिक एरर है वो सॉल्व हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, अब जब मैं कैमरे को सेलेक्ट करूंगा तो मेरा जो साइक्लिक एरर आ रहा था, ये देखिए एनिमेट करूंगा तो वो एरर मेरा नहीं आएगा, ये साइक्लिक एरर नहीं आएगा। इसका मतलब क्या होता है, जब डबल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए यूज़ करते हैं, अगर हमारा कंस्ट्रेंट लगा होगा तो वो साइक्लिक एरर का मैसेज देगा। ठीक है दोस्तों, तो हमें कभी भी इस तरीके से नहीं यूज़ करते हैं, जिस पे हमने कंस्ट्रेंट लगा रखा है उसको हम लोग सेलेक्ट नहीं करते हैं। अगर सेलेक्ट करेंगे तो हमारा साइक्लिक एरर आता ही आता है। तो इस तरीके से इस एरर को हम लोग सॉल्व करते हैं। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.